Welcome to IAS PCS zone. मैं हूं सोनू कुमार और आपके लिए लेकर के आया हूं 68 BPSC के लिए फुल मॉक टेस्ट, जिसका आज प्रथम टेस्ट होगा। तो हम लोग इस टेस्ट को सॉल्व करेंगे और आपके इसमें कितने नंबर सही होते हैं उसे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, यदि वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को अवश्य करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे हमें आगे वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत के एक राज्य का राज्यपाल अपने कृत्य के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो इसमें आपको पांच ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा उसको मैं बताऊंगा, क्योंकि जब मैं सारे ऑप्शन को पढ़ने लगूंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो इसलिए हम लोग राइट आंसर को ही सिर्फ टिक करेंगे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, वो हो जाएगा राष्ट्रपति के प्रति। जो राज्यपाल होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका पीएच मान सात है? तो पीएच मान सात की यदि बात कर रहा है तो यह शुद्ध जल का भी साथ होता है और उदासीन विलय का भी साथ होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के निम्न राज्यों में से किस में महिलाओं की साक्षरता दर जो है न्यूनतम है? तो न्यूनतम की बात करेगा तो वह बिहार में हो जाएगा। बिहार में महिलाओं की जो साक्षरता दर है वह क्या होती है? न्यूनतम है। वो कितना है? मात्र इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत है। याद रखिएगा, इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत। का अगला प्रश्न है, निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो न्यूट्रॉन नहीं होता है वह हाइड्रोजन में होता है। हाइड्रोजन में जो है न्यूट्रॉन नहीं होता है, तो इसके लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। अगला प्रश्न है, एंगस्ट्रम इकाई है, एंगस्ट्रम किसकी इकाई है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा तरंगदैर्घ्य। एंगस्ट्रम जो है वह तरंगदैर्घ्य की इकाई है। आपका अगला प्रश्न है, आवृत्ति को नापा जाता है। आवृत्ति को क्या किस चीज़ में नापा जाता है? तो आवृत्ति को हर्ट्ज में नापा जाता है। आपका अगला प्रश्न है, खालसा पंथ का संस्थापक कौन था? खालसा पंथ का संस्थापक गुरु गोविंद सिंह थे। खालसा पंथ के संस्थापक गुरु गोविंद सिंह है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजा राम मोहन राय के मरने के बाद ब्रह्म समाज में नई जान डाल दी थी, वह कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केशव चंद्र सेन, यानी बी ऑप्शन जो है यह सही होगा, केशव चंद्र सेन। आपका अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन की प्रतिज्ञा दिसंबर सितंबर 2020 में कहाँ की थी? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी यह असहयोग आंदोलन की जो प्रतिज्ञा की थी वह की थी कलकत्ता के अधिवेशन में। तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। आपका अगला प्रश्न है, डिप्थीरिया डिप्थीरिया तथा इन्फ्लुएंजा बीमारी किन कारणों से होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह हो जाएगा ऑप्शन बी, बैक्टीरिया तथा वायरस से। आपका अगला प्रश्न है, मधुमेह रोग को किस इंजेक्शन से कम किया जा सकता है? तो मधुमेह जो रोग जो है वो किस इंजेक्शन से कम किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इंसुलिन से। इंसुलिन से जो है मधुमेह रोग को कम किया जा सकता है। आपका अगला प्रश्न है, डीएनए की खोज किसने की थी? तो डीएनए की खोज किसने की थी? समानतः लोग वाटसन एवं क्रिक को मारते हैं, जबकि इसका आंसर ये जो वाटसन और क्रिक है ये गलत होगा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ई, क्योंकि जो जो डीएनए के खोज किए थे उनका नाम था फ्रेडरिक मिश्चन। तो आपका अगला प्रश्न है, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होती है? तो बेरी बेरी रोग जो है किस विटामिन की कमी से होती है? तो वह है विटामिन बी। विटामिन बी का रासायनिक नाम है थायमीन। आपका अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रो एन्सेफेले इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम यानी ईईजी निम्न में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, मस्तिष्क। मस्तिष्क जो है, मस्तिष्क की गतिविधियों को कौन नापता है? मस्तिष्क की गतिविधियों को ईईजी के द्वारा मापा जाता है। तो आपका अगला प्रश्न है, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो वह सारनाथ में दिए थे, यानी इसका ऑप्शन बी सही होगा। आपका अगला प्रश्न है, आईने अकबरी आईने अकबरी लिखी गई थी। आईने अकबरी के लेखक कौन थे? तो उसका सही उत्तर हो जाएगा अबुल फजल। अबुल फजल जो थे आईने अकबरी को लिखे थे। आपका अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह छिड़ने की अवधि में गवर्नर जनरल कौन थे? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह छिड़ने की अवधि में गवर्नर जनरल कौन थे? इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग के समय में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। आपका अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किया था। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किया था, वह कौन थे? तो उनका नाम था लॉर्ड लॉर्ड मैकाले, यानी 1935 में किए थे। आपका अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो वह थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसमें टोटल सात सदस्य था। आपका अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान गृहीत किया गया था। भारतीय संविधान जो है वो कब अपनाया गया था? तो इसका सही समय हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। संविधान जो है प्रस्तावना प्रस्तावना में जो डेट दिया गया है वह दिया गया है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। आपका अगला प्रश्न है, शरीर का तापमान नियंत्रित करता है। शरीर का तापमान जो है उसको कौन नियंत्रित करता है? तो उसका सही उत्तर हो जाएगा हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के द्वारा शरीर का तापमान को नियंत्रित किया जाता है। आपका अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? विश्व का सबसे विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी है। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत से होकर गुजरता है? तो इसमें से आपको चार जो रेखा दिया गया है वह है, तो भारत से होकर गुजरने वाली रेखा है कर्क रेखा। कर्क रेखा जो है वो भारत से, भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। तो आपका अगला प्रश्न है, रिक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है। रिक्टर स्केल का जो प्रयोग है वो किस लिए किया जाता है? तो रिक्टर स्केल का प्रयोग भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारतीय चलचित्र में विशिष्ट सेवार्थ के लिए। तो आपका नेक्स्ट प्रश्न है, 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में क्या होगा? तो 40 डिग्री सेल्सियस का जब हम मान निकालेंगे तो इसका सूत्र होता है निकालने का एफ बराबर nine by five, nine by five into C plus thirty two. जब इस सूत्र से हम निकालेंगे तो इसका सही उत्तर आ जाएगा one hundred and four degree Fahrenheit. चलिए आपका अगला प्रश्न है, विद्युत शक्ति की इकाई है। विद्युत शक्ति का इकाई क्या है? तो विद्युत शक्ति का इकाई की हम बात करेंगे तो वह वाट है। विद्युत शक्ति का इकाई क्या है? वाट है। आपका अगला प्रश्न है, विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है? विद्युत धारा जो है निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एम्पियर से। विद्युत धारा को एम्पियर से नापते हैं। आपका अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैस में मुख्य घटक होता है। ग्रीन हाउस गैस में मुख्य घटक कौन कौन सा होता है, ये आपसे यहाँ पे पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा, देखिए ग्रीन हाउस गैस में कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, मीथेन भी होता है, नाइट्रस ऑक्साइड भी होता है और ओजोन, ओजोन भी होता है। इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, आइंस्टीन को नोबेल प्राइज़ किस कार्य पर मिला था? आइंस्टीन जो थे उनके नोबेल प्राइज़ उनको किस कार्य पे मिला था? तो उन्होंने प्रकाश का विद्युत प्रभाव दिया था, इसी कारण कारण जो है उनको नोबेल प्राइज़ मिला था। नेक्स्ट प्रश्न है, भूमध्य रेखा के चतुर्दिक अक्षांश, भूमध्य रेखा के चतुर्दिक अक्षांश से डोलड्रम की ओर बहने वाली हवाएं क्या कहलाती है? तो जो भूमध्य रेखा से चतुर्दिक अक्षांश है, अश्व अक्षांश है, उसके, उससे डोलड्रम की ओर बहने वाली रेखाएं हैं, उसको हम व्यापारिक हवाएं कहते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा, अनातोलिया पठार स्थित है। तो देखिए इसमें लोकेशन दिया हुआ है, तो अनातोलिया का जो पठार है वह पश्चिमी एशिया में है, क्योंकि अनातोलिया के पठार को हम तुर्की का भी पठार कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा वह रेखा है जहां, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को हम 180 डिग्री देशांतर रेखा भी कहते हैं, और उसके जब हम लेफ्ट साइड में जाएंगे तो एक दिन बढ़ जाता है, जबकि राइट साइड में जाएंगे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को तो एक दिन घट जाता है। तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ई। नेक्स्ट प्रश्न है, ओजोन, ओजोन क्या करता है? ओजोन जो परत है वो क्या करता है? तो पराबैंगनी सूर्य किरणों से पृथ्वी की रक्षा करता है। तो इसलिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न है, जब कोई वस्तु चंद्रमा से पृथ्वी पर स्थानांतरित की जाती है, जब कोई वस्तु जो है यदि वह चंद्रमा से पृथ्वी की ओर स्थानांतरित की जाती है तो क्या होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, पृथ्वी पर इसका भार क्या होता है? बढ़ जाता है और तथा यह इस, इसका द्रव्यमान स्थिर रहता है। ठीक है, तो आपका अगला प्रश्न है, भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा मेहरगढ़ से। भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं। आपका अगला प्रश्न है, भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगीति हुई थी। तो पहली जो बौद्ध संगीति हुई थी वो कहाँ हुई थी? तो वह राजगृह में हुई थी। ठीक है, तो इसके जो अध्यक्षता किए थे उस वो किए थे महाकश्यप, जबकि उस समय शासनकाल था अजातशत्रु का। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से किसने सर्वप्रथम व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया था? तो देखिए, इसलिए इस, इसका जो यदि ऑप्शन दिए से हम देखें तो भीम कडफिसे जो थे, भीम कडफिसे जो है सर्वप्रथम उन्होंने स्वर्ण मुद्रा जारी किया था। लेकिन यदि हम व्यापक पैमाने की बात करें तो वह कनिष्क ने किया था। तो इसलिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एक स्वतंत्र राजा के रूप में शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था वो रायगढ़ में हुआ था। याद रखिएगा, शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़ में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय किस शहर में है? तो वह वाशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से किसने पहली बार यह व्याख्या की थी कि पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने के कारण प्रतिदिन सूर्योदय एवं सूर्यास्त होता है? तो इस, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ने ही सर्वप्रथम यह जानकारी दी थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठों के कार्यकाल में चौथ क्या था? मराठों के कार्यकाल में चौथ जो था वह क्या था? चौथ एक कर था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने कम्युनल अवार्ड कम्युनल अवार्ड दिया था? तो वो दिए थे रैमजे मैकडोनाल्ड ने। रैमजे मैकडोनाल्ड ने कम्युनल अवार्ड को दिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से कौन प्रत्यक्ष कर है? इनमें से कौन प्रत्यक्ष कर है? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा वह हो, हो जाएगा निगम कर। निगम कर जो है वह प्रत्यक्ष कर है, जबकि हम जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी की बात करें तो यह प्रत्यक्ष कर है। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न मैथ का है, जिसमें दिया हुआ है संख्या, एक संख्या है छः सात ग्यारह आठ और एक्स थ्री और चौदह का माध्य आठ है, तो एक्स का मान निकालिए। तो देखिए इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, इसका सही उत्तर आएगा वह जाएगा ऑप्शन सी सात आएगा। नेक्स्ट प्रश्न है Periplus of the Erythraean Sea, Periplus of Erythraean Sea के किसने लिखा था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह हो जाएगा ऑप्शन ई, क्योंकि जो पेरिप्लस और एरिथ्रियन सी लिखे थे उनको एक अनाम व्यक्ति ने लिखा था, जिसको अभी जानकारी नहीं है कि इसको कौन लिखे थे, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ई होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार पर बख्तियार खिलजी के हमले का विवरण प्राप्त हुआ है। बख्तियार खिलजी के हमले का विवरण प्राप्त हुआ है, वो कौन से पुस्तक में है? उसका ऑप्शन हो जाएगा तबकात ए नासरी, यानी ऑप्शन बी इसका सही होगा। आपको मालूम होगा कि ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दा, दावा किया था? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई हो जाएगा, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी जो थे, अलाउद्दीन खिलजी ने प्रथम बार इसका प्रयोग किया था, जो कि 50 परसेंट लेते थे, लेकिन इल्तुतमिश और बलबन ने भी यही काम किया था, वो भी 50 प्रतिशत ही लेते थे, यानी आधा कर ही लेते थे। तो इसलिए इसका ऑप्शन ई जो है वह सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं। तो भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं? तो माने जाते हैं बीजी कुरियन। बीजी कुरियन जो है उनको भारत में श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय गान पहली बार गाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय गान जो है पहली बार कब गाया गया था? तो यह उन्नीस सौ ग्यारह के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया है, वह कब किया है? तो वह किया है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, इसलिए इसका आंसर डी सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर केंद्र सरकार ने विभाजनीय करों का कितना हिस्सा राज्यों के बीच बंटवारे की स्वीकृति प्रदान की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इकतालीस प्रतिशत। नेक्स्ट प्रश्न है, मैगिनॉट रेखा किन दो देशों के मध्य स्थित है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? मैगिनोट रेखा जो है यह फ्रांस और जर्मनी के बीच स्थित है। जबकि यूएसए की बात करें तो यह उनचासवीं समानांतर रेखा है और जर्मनी और पोलैंड की यदि हम बात करें तो यहाँ पे हिंडनबर्ग रेखा है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रिजर्व बैंक के नोट निर्गत विभाग के पास हर समय कम से कम कितने मूल्य का स्वर्ण कोष जो है जमा रहना चाहिए? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? 115 करोड़ जब रिजर्व बैंक के पास रहेगा तभी वह नया नोट को क्या करेगा, जारी करेगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, भाखड़ा नांगल बांध स्थित है। भाखड़ा नांगल जो बांध है वो किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा सतलुज नदी। सतलुज नदी पे ही भाखड़ा नांगल बांध जो परियोजना है उसको शुरू किया गया है। जबकि हम रावी नदी पे बात करें तो ये रंजीत सागर परियोजना यहाँ शुरू किया गया है। और यदि हम चिनाब नदी की बात करें तो यहाँ पे दुलहस्ती परियोजना शुरू किया गया है। और यदि हम गंगा नदी की बात करें तो यहाँ पे फरक्का डैम जो है स्थित है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी जो है यह सही होगा। आपका अगला प्रश्न है, संपूर्ण क्रांति का आह्वान, संपूर्ण क्रांति जो था उसका आह्वान किया था। संपूर्ण क्रांति का जो आह्वान किया था वह जयप्रकाश नारायण ने किया था। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में बिहार छात्र आंदोलन के समय किए थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश के समूह को भूमध्य रेखा, निम्नलिखित में से किस देशों के समूह से भूमध्य रेखा गुजरती है? तो देखिए इसमें इसमें पांच ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वह ऑप्शन बी हो जाएगा। कोलंबिया, केन्या तथा इंडोनेशिया से जो है भूमध्य रेखा गुजरती है। यदि हम टोटल देश की बात करें तो तेरह ऐसे देश हैं जहाँ से भूमध्य रेखा गुजरती है। नेक्स्ट प्रश्न है, नीचे दी गई प्रमुख नीचे दी गई प्रमुख घटनाओं का सही तिथि क्रम क्या है? तो देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से आपको चूज करना है कौन इसमें सबसे पहले हुआ था। तो देखिए यदि हम एस एल वी थ्री की लॉन्च की बात करें तो यह उन्नीस सौ अस्सी में किया गया था। बांग्लादेश के विभाजन की बात करें तो यह उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। और सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य कब बना था तो यह उन्नीस सौ पचहत्तर में बना था। जबकि पोखरण परीक्षण जो है यह उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था। तो इस प्रकार इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं दिए गए हैं तो इसका ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा कौन सी है? तो भारत और चीन की बात करें तो वहाँ पे मैकमोहन रेखा है, जबकि रेड क्लिफ रेखा की बात करें तो भारत एवं पाकिस्तान के बीच है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, राजनीति का निम्नलिखित में से कौन सा एक दिशा निर्देश सिद्धांत महात्मा गांधी के दर्शन से जुड़ा है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ग्राम पंचायतों की स्थापना। ग्राम पंचायतों की स्थापना की यदि हम बात करें तो यह अनुच्छेद 40 में दिया गया है। चलिए आपका अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनतीस में किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में ब्रिटिश शासन से पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव जो है पारित किया गया था? तो उसके अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। आपका अगला प्रश्न है, अठारह सौ अंठावन की क्रांति में निम्नलिखित में से किसे एक मित्र द्वारा धोखा मिला, ब्रिटिश द्वारा पकड़ा गया तथा मार दिया गया? वह कौन थे? वह थे तात्या टोपी। तात्या टोपे जो थे उनको ही पकड़ा गया, उनका ही मित्र जो था वो धोखा दिए थे। उस मित्र का नाम क्या था? मान सिंह थे। मान सिंह जो थे वो नरवर का राजा थे। उन्होंने ही तात्या टोपे को धोखा दिया तथा वे पकड़े गए और अठारह सौ उनसठ में उनको फांसी दे दी गई। चलिए आपका अगला प्रश्न है, केंद्रीय जल एवं विद्युत शोध संस्थान जो है वो कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा खड़गवासला में। खड़गवासला जो है यहाँ यह पुणे में है, याद रखिएगा। खड़गवासला कहाँ है? पुणे में है। तो वहीं पे जो है केंद्रीय जल एवं विद्युत शोध केंद्र है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, दुनिया का नवीनतम देश कौन सा है? दुनिया के यदि हम नवीनतम देश की बात करें तो दक्षिणी सूडान गणतंत्र हुआ गणतंत्र है, जो कि संयुक्त राष्ट्र का एक सौ तिरानवा सदस्य है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, जिसने 40 वर्षों तक भारत में राज किया कि राजधानी का उस समय नाम क्या था? तो अशोक के अशोक सम्राट जो थे उनकी राजधानी का नाम पाटलिपुत्र था, वे मगध के राजा थे। नेक्स्ट प्रश्न है, उस राज का नाम बताए जहां से भारत का प्रथम राष्ट्रपति जो है चुना गया। तो वह थे प्रथम राष्ट्रपति कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बिहार के सिवान जिले के जीरादेई गांव गांव से बिलोंग करते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है, सिखों के दसवें गुरु यानी सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो सिखों के दसवें गुरु जो थे गोविंद सिंह, उनका जन्म पटना में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत का विशेष आहरण अधिकार कोटा कितना हो गया है? तो यह हो गया है, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी जो है बारह दशमलव संतावन बिलियन यूएस डॉलर जो है वहाँ पे भारत का हो गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में 2005 में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र ने उल्लेखनीय वृद्धि की है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, first breed test reactor के यूरेनियम प्लूटोनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन का पुनर्साधनीकरण होता है। यहाँ पे यह जो है स्थापना कब किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग जो है सर्वप्रथम संविधान के भारत के संविधान की किसी धारा के अंतर्गत किसी निश्चित प्रावधान के अनुपालन की स्थापना किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह हो जाएगा ऑप्शन सी, चुनाव आयोग। चुनाव आयोग जो है सर्वप्रथम क्या किया गया था? स्थापित किया गया था। यह 25 जनवरी 1950 को किया गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, ओलंपिक खेलों में किस खेल के लिए बाल बारकर बाल वारकर कप प्रदान किया जाता है? तो बाल वारकर जो कप है यह मुक्केबाजी में प्रदान किया जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किसके बीच स्थित है? तो तक्षशिला जो है अभी वर्तमान के रावलपिंडी पाकिस्तान में है, जो कि मौर्य शासक जो थे, मौर्य कला के मौर्य मौर्य के समय जो था ये शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था। यह सिंधु एवं झेलम नदी के बीच अवस्थित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ के द्वारा प्रसिद्ध हुआ है? तो वह हुआ है सन्यासी विद्रोह। सन्यासी विद्रोह जो है उनके द्वारा उनके आनंद मठ पुस्तक में वर्णित है सन्यासी विद्रोह के बारे में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? यहाँ ध्यान दीजिएगा, कथन सत्य नहीं है। तो इसमें से महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में है, यह सही है। गोदावरी नदी का उद्गम महाराष्ट्र में है, यह भी सही है। कावेरी नदी का उद्गम आंध्र प्रदेश में है, यह गलत है। कावेरी नदी जो है इसका उद्गम ब्रह्मगिरी पहाड़ी कर्नाटक में है। ताप्ती नदी का उद्गम जो है मध्य प्रदेश में है, यानी यह भी सही है, यानी ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से एक हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक हैं? हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक कौन है? तो इसमें आपका ऑप्शन चार चार पांच ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें से सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी गंगूबाई हंगल। गंगूबाई हंगल जो है हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक के प्रसिद्ध गायिका हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान कोलंबो से अल्मोड़ा तक व्याख्यान निम्नलिखित में से किसके अनुभवों पर आधारित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जो है उन्हीं के वर्णन इसमें दिया गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, जनगणना 2021 के दो जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में हिंदुओं का हिस्सा कितना है? तो यदि हिंदुओं के हिस्सा बात करें 2011 के जनगणना के अनुसार तो हो जाएगा उनासी दशमलव आठ प्रतिशत। चलिए अगला प्रश्न है, वर्ष 2021-22 में कुल खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान आर्थिक समीक्षा 2021-22 में लगाया गया है? तो यह इसका सही उत्तर हो जाएगा सात प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नेंस संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय स्मार्ट गवर्नेंस संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हैदराबाद में। नेक्स्ट प्रश्न है, लव लव जो है लव निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो लव जो है यह टेनिस खेल से संबंधित है। लव का मतलब होता है शून्य का स्कोर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, तीन मिश्रण जिसमें दूध पानी का अनुपात इतना इतना दिया गया है, इसको आपको सॉल्व कर लेना है। इसका यदि हम आंसर की बात करें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तिरपन अनुपात उन्नीस। चलिए अगला प्रश्न है, मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ क्या होता है? सिम का जो अर्थ है इसका क्या होगा, यानी सिम का फुल फॉर्म क्या होगा? तो इसका फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, यानी ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारी पिंड सायंकाल या रात्रि में आकाश में सबसे अधिक चमकता है? तो वह कौन हो जाएगा? शुक्र हो जाएगा। शुक्र जो है सबसे चमकीला तारा है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, समुद्री शीतल पवन का क्या का समुद्री शीतल पवन जो है बहता है। समुद्री शीतल जो पवन है वह दिन में समुद्र से भूमि की ओर बहता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, एक मनुष्य तीन वर्ष की अवधि के लिए एक एक मनुष्य जो है तीन वर्ष की अवधि के लिए समान दर तथा समान ब्याज पर चार सौ रुपये तथा छः सौ रुपये उधार देता है तथा ब्याज के रूप में उसे कुल नब्बे रुपये मिलते हैं, तो प्रति वर्ष ब्याज दर क्या होगा? तो यदि हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर आएगा तीन प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाएं तो घड़ी क्या हो जाएगी? घड़ी जो है वह सुस्त हो जाएगी, क्योंकि पेंडुलम जो है, पेंडुलम का आवर्तकाल क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, जब प्रकाश की तरंगें वायु से कांच में होकर गुजरती है तब कौन से परिवर्त्य प्रभाव हो प्रभावित होंगे? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल तरंग दैर्ध्य तथा वेग। केवल तरंग दैर्ध्य तथा वेग इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है। मनुष्य के नेत्र जो है, नेत्र के नेत्र के रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो वास्तविक तथा उल्टा बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सीमेंट के ग्राइंडिंग प्रक्रम में के अंतर्गत क्लिंकर चूर्ण में जिप्सम मिलाने का उद्देश्य है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा वास्तविक, इसका सही उत्तर हो जाएगा सेंटिंग की दर को मंदित करना। तो इसका आंसर डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, प्राकृतिक गैस कौन का मुख्य अवयव है? प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? तो प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव मीथेन है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, एल एम एन तीन पूर्णांकों का गुणनफल यदि माइनस वन सेवेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा ऋणात्मक होगा, होना चाहिए? तो देखिए इसमें से या तो या तो एल और एम निगेटिव हो सकता है या एन निगेटिव हो सकता है, इसलिए इसमें तीनों निगेटिव हो सकता है, तो इसलिए इसका आंसर सही होगा डी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, पाइप ए टैंक को सामान्य रूप से दो घंटे में भरता है। टैंक की तली में एक छेद के कारण पाइप को टैंक भरने में 30 मिनट अधिक लगते हैं। यदि पाइप ए को बंद कर दिया जाए तो लीक के कारण टैंक को खाली होने में कितना समय लगेगा? तो यदि हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर आएगा 10 घंटा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, यदि दो श्रेणियां three plus ten plus seventeen plus plus तथा एक दिया गया है तिरसठ प्लस पैंसठ प्लस सड़सठ प्लस प्लस की एनवी टर्म जो है यानी एनवी चर जो है बराबर है, तो एन का मान क्या होगा? जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर आएगा तेरह, यानी ऑप्शन बी इसका सही होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, एक बैग में पच्चीस पैसे, दस पैसे तथा पाँच पैसे के सिक्के हैं जिसका क्रम है एक दो तीन के अनुपात के अनुपात में है। यदि इनमें कुल तीस रुपया हैं तो पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगी? तो जब हम इसको सही से सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर आएगा एक सौ पचास। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, एक घड़ी प्रतिदिन पंद्रह मिनट आगे हो जाती है। दो बारह बजे दोपहर में इसका समय सही मिलाया गया, प्रायः चार बजे प्रातः चार बजे यह समय दिखाएगी। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर आएगा चार बजकर के दस मिनट। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, इंसुलिन उत्पादित होता है, इंसुलिन जो है उत्पादित होता है, तो इंसुलिन कहाँ उत्पादित होता है? तो यह होता है पैनक्रियाज, पैनक्रियाज जिसको अग्नाशय में कहते हैं, अग्नाशय के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में पैरों की हड्डियां हैं। मनुष्य के शरीर में पैरों की हड्डियां कौन कौन सी है? तो इसमें से आपको ऑप्शन दिया गया है, जब हम इसको छाटेंगे तो इसमें आ जाएगा फ्यूला तथा टिबिया जो है यह पैर की हड्डियां हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, वायु का वेग संबंधित है। वायु का वेग जो है किससे संबंधित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दाब प्रवणता से। वायु का वेग दाब प्रवणता से संबंधित है। अगला प्रश्न है, धातुएं अधातुएं समानतः विद्युत की कुचालक होती है, परंतु ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, क्योंकि ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसमें शिथिलता शिथिलता जो है बद्ध इलेक्ट्रॉन होते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, मनु तथा भरत की आयु का अनुपात छः अनुपात पाँच है तथा उन दोनों की आयु का योग चौवालीस वर्ष है। आठ वर्ष के पश्चात उसकी आयु का औसत क्या होगा? जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका सही उत्तर आ जाएगा तीस वर्ष, यानी ऑप्शन सी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, वह संख्या बताएं जो निम्नलिखित जो निम्नलिखित संख्याओं के अनुक्रम में इसके बाद आएगी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा इक्कीस सौ साठ। अगला प्रश्न है, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला तापी तथा इस नदी के बीच स्थित है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा नर्मदा और तापी के बीच जो है सतपुड़ा पर्वत स्थित है। और यदि हम इसके सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो हो जाएगा धूपगढ़, जो कि महादेव पर्वत पर स्थित है। चलिए आपका अगला प्रश्न है, एक मानचित्र में समान दाब वाली रेखाएं क्या कहलाती है? एक मानचित्र में समान दाब वाली रेखाएं जो है आइसोबार कहलाती है। आपका अगला प्रश्न है, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध कांग्रेस ने किस वर्ष असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? तो ब्रिटिश शासन के विरुद्ध कांग्रेस ने कब असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? तो वह किया था 1920 के कलकत्ता अधिवेशन में। अगला प्रश्न है, प्रथम बार जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष इस वर्ष चुने गए थे। तो प्रथम बार जो है जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष कब की चुने गए थे? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में जो है प्रथम बार कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। अगला प्रश्न है, नगर कोझिकोड क्या कहलाता है? नगर जो कोझिकोड है वह क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कालीकट। कालीकट जो नगर कोझिकोड जो है कालीकट का नया नाम है, यानी आधुनिक नाम है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, तलचर कोयले की खान कहाँ है? तलचर जो कोयला है, तलचर कोयले की खानें कहाँ पे है? तो यह उड़ीसा में है। चलिए अगला प्रश्न है, उस प्रथम ग्रह का नाम क्या है जिसके बारे में खोज ने बताया कि वहाँ दो सूर्योदय होते हैं? यानी दो सूर्योदय होते हैं, ऐसा कौन सा ग्रह है? तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है केपलर सोलहवीं। केपलर सोलहवीं पर जो है दो बार सूर्योदय होता है। चलिए आपका अगला प्रश्न है, जनजाति संथाल इस राज्य में नहीं रहती है। तो यदि हम संथाल की बात करें तो वह असम में नहीं रहती है, जबकि झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में यह रहती है। तो इसलिए इसका आंसर ए जो है सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत में विशालतम समुद्र तट है।
भारत में जो है विशालतम समुद्र तट कहाँ है? तो वह तमिलनाडु में है। मरीना बीच जो है विशालतम समुद्र तट है। चलिए अगला प्रश्न है, झारखंड के उत्तर में स्थित राज्य है। झारखंड के जब हम उत्तर की बात करें तो उत्तर में उसके बिहार है। चलिए अगला प्रश्न है, सबसे अंदर भूमि द्वारा घिरा पतन है। सबसे अंदर भूमि द्वारा घिरा पतन कौन सा है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वह हो जाएगा विशाखापत्तनम। अगला प्रश्न है, दिल्ली से कोलकाता को जोड़ने वाला राष्ट्रीय मार्ग का क्रम क्या है? दिल्ली से कोलकाता जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग का क्या क्रम है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग टू है। चलिए अगला प्रश्न है, केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केसर का मुख्य उत्पादक राज्य जो है वह जम्मू कश्मीर है, यानी ऑप्शन सी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, रबी की फसल की कटाई का मौसम इसमें कौन होता है? तो रबी फसल की कटाई का मौसम अब मार्च अप्रैल होता है। चलिए इसका ऑप्शन ए जो है यह सही होगा। अगला प्रश्न है, किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? तो सबसे अधिकतम यदि कोयले की बात करें या सबसे अच्छे क्वालिटी के कोयले की बात करें तो वह होता है एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट में जो है 80 से पंचानवे प्रतिशत कार्बन की मात्रा होती है। चलिए अगला प्रश्न है, नदियों द्वारा मिट्टी का जमाव क्या कहलाता है? नदियों द्वारा मिट्टी का जो जमाव है उसको हम एलुवियल कहते हैं, जिसको हम जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, इस व्यक्ति ने लोकसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा वोटों से जीतने का विश्व रिकॉर्ड कायम किया था, वह कौन थे? वह थे रामविलास पासवान, जो कि चार लाख वोट से जीते थे। यह 1977 के चुनाव में ऐसा हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है, किसे फ्रंटियर गांधी कहा जाता है? फ्रंटियर गांधी जो है उसके नाम से कोई किसे जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, उस राज्य का वर्तमान नाम क्या है जहां नालंदा का प्राचीनतम प्राचीन शैक्षणिक स्थल था? तो वह था बिहार। बिहार के नालंदा जिला में ही नालंदा विश्वविद्यालय अवस्थित था। अगला प्रश्न है, यह प्रसिद्ध स्थल बिहार में स्थित है। वह कौन से प्रसिद्ध स्थल जो है बिहार में स्थित है? तो यदि हम बात करें अशोक स्तंभ जो है यह बिहार में है। इस यह जो है लौरिया नंदनगढ़ जो कि पश्चिमी चंपारण में अवस्थित है। चलिए अगला प्रश्न है, किस लेखक ने प्रसिद्ध चलचित्र जीव्स की रचना की है? तो जीव्स की रचना कौन किया था? तो वह कौन किए थे? वुडहाउस ने किया था। चलिए अगला प्रश्न है, पाँच सितंबर का पाँच सितंबर इस कारण मनाया जाता है क्योंकि इनका जन्म दिवस है। पाँच सितंबर जो है वह एस राधाकृष्णन का जन्म दिवस है, जो कि शिक्षक दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो अगला प्रश्न है, भारत में पहली बोलती फिल्म कौन थी? तो भारत की पहली बोलती फिल्म जो थी वह आलम आरा थी। भारत की प्रथम बोलती फिल्म आलम आरा थी। अगला प्रश्न है, सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली फिल्म थी, तो उसका नाम क्या है? तो वह पहली फिल्म थी श्यामजी आई। श्यामजी आई जो थी प्रथम फिल्म थी जो कि सर्वश्रेष्ठ फीचर सर्वश्रेष्ठ फीचर की पुरस्कार जीती थी। चलिए अगला प्रश्न है, वाक्यांश जस्ट do it, वाक्यांश जो है जस्ट डू इट किस कंपनी से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नाइक कंपनी, नाइक कंपनी जो है जस्ट डू इट संबंधित है। अगला प्रश्न है, ई एम आई जो कर्ज के पुनर्भुगतान से संबंधित है में ई का अर्थ क्या है? तो ई के यदि हम बात करें यहाँ पे तो ई का मतलब हो जाएगा इन्वेटेड, ई का मतलब हो जाएगा इन्वेटेड। यदि हम ई एम आई की फॉर्म फॉर्म फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा equated, sorry equated, equated monthly instalment, equated monthly instalment. अगला प्रश्न है, किसने लास्ट, लास्ट सपर को चित्रित किया था? लास्ट सपर को किसने चित्रित किया था? तो इसका सही चित्रकार कौन थे? उसका चित्रकार थे लियोनार्डो दा विंची, जो कि इटली के एक प्रसिद्ध चित्रकार हैं। अगला प्रश्न है, पृथक पंचायती राज मंत्रालय का गठन कब हुआ था? पृथक पंचायती राज मंत्रालय जो है उसका गठन कब हुआ था? तो 2004 में हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अन्य तीनों से समाहित करता है? उन तीनों को समाहित करता है तो वह कौन हो जाएगा? पारितंत्र। पारितंत्र जो है उन तीनों को क्या करता है? समाहित करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जून 2022 की स्थिति के अनुसार पटना उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी हो गई है? तो इसका सही उत्तर की हम बात करें तो यह सही उत्तर हो जाएगा 37। अगला प्रश्न है, जून 2022 में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने बिहार के किस जिले में निर्माणाधीन हर्ल खाद कारखाने में नैनो यूरिया का एक यूनिट स्थापित करने की घोषणा की है? तो वह बेगूसराय में किए हैं। अगला प्रश्न है, 20 जून 2022 को जस्टिस अहसानुद्दीन अमानुल्लाह पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। उनका स्थानांतरण किस उच्च न्यायालय में हुआ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय में। अगला प्रश्न है, बिहार कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति योजना कब लागू की गई थी? तो यह योजना जो लागू की गई थी वह की गई थी सितंबर 2020 में। अगला प्रश्न है, बिहार के किस वन अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी मिलने का प्रस्ताव है? तो वह है कैमूर अभ्यारण्य। अगला प्रश्न है, प्रस्तावित गो, गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे को बिहार के, बिहार के कितने जिलों से होकर गुजरने के केंद्र सरकार से सैद्धांतिक मंजूरी मिली है? इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह हो जाएगा 9 जिलों से। अगला प्रश्न है, तीन राज्यों को जोड़ने वाली गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे का करीब कितना हिस्सा बिहार से होकर गुजरेगा? तो यह हो जाएगा 416 किलोमीटर। अगला प्रश्न है, सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम द्वारा जारी नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार बिहार में नवजात शिशु मृत्यु दर कितनी है? तो यह कितनी है? यह है 27। अगला प्रश्न है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री गडकरी ने गंगा नदी पर बने महात्मा गांधी सेतु पुल की पूर्वी लेन का उद्घाटन कब किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 7 जून 2022 को। अगला प्रश्न है, जून 2022 में नौवीं सीनियर राष्ट्रीय रग्बी टूर्नामेंट का आयोजन किस राज्य में हुआ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार में। अगला प्रश्न है, 12 जून 2022 को किस राज्य की महिला रग्बी टीम ने राष्ट्रीय चैंपियनशिप में सीनियर वर्ग का खिताब जीता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार ने। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी सेतु का स्टील ब्रिज की लंबाई कितनी है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा पाँच दशमलव छः किलोमीटर। अगला प्रश्न है, बिहार में पी, पीतल नगरी के रूप में प्रसिद्ध परेब गांव कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहटा में। अगला प्रश्न है, 18 जून 2021 को बिहार में किस महान नेता की एक सौ एक सौ चौंतीसवीं जयंती मनाई गई? इसका सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह का। अगला प्रश्न है, हाल ही में भागलपुर में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को जर्दालू आम भेजे गए हैं। जर्दालू आम को जीआई टैग कब मिला था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जर्दालू आम को 2018 में जीआई टैग मिला था। अगला प्रश्न है, भारत में थोक मुद्र थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष कब अब क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 2011-12। अगला प्रश्न है, Women of influence women of influence नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रजनी सेखरी सिब्बल। रजनी सेखरी सिब्बल जो है वह वुमेन ऑफ इन्फ्लुएंस पुस्तक के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने अभी मैं जिंदा हूँ गौरैया गौरैया नाम की पुस्तक को लिखा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उषा किरण खान ने। अगला प्रश्न है, बिहार की किस जिले में प्रथम कचरा मुक्त शहर का दर्जा मिला है? बिहार के किस जिले को प्रथम कचरा मुक्त शहर का दर्जा मिला है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सुपौल को। और यह अब अंतिम प्रश्न है, बिहार में कुल कितने नगर निगम हैं? तो बिहार में यदि हम कुल नगर निगम की बात करें तो वह उन्नीस है। दोस्तों, आपके इसमें कितने प्रश्न जो है सही होता है उसको आप कमेंट करके अवश्य बताएंगे कि मेरा इतना स्कोर है। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और वीडियो में थोड़ी बहुत कुछ त्रुटि रह गई है तो मैं आगे वीडियो से सुधार करने का कोशिश करूँगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।